अनुराग कश्यप ने कहा कि उन्होंने धर्मेंद को एक फिल्म का विचार दिया, जिसे ये पसंद आया, लेकिन उनके बेटे सनी देओल ने इसे मना कर दिया। उस समय बॉलिवुट के सबसे बड़े एक्शन हीरो सनी ने कहा, देओल्स मरते नहीं है, इसका आर्थ ये था कि धर्मेंद का चरित्र अनुराग की कहानी के चर्मोतकर्श में मर गया होता। समदीश भातिया ने अनुराग से पूछा कि क्या वो धर्मेंद से मिले है, फिल्म निर्माता ने कहा कि धर्मेंद क्यूट है, मीठा और प्यारा उन्होंने कहा, करिया की शुरुआत में बहुत पहले, बेटा, टाइम हो गया है मेरे मुह पर मेक अप नहीं लगा, करते हैं उसने मुझे बताया कि उसे ये पसंद आया क्योंकि उसने लंबे समय से बिना मेक अप के कोई भूमिका नहीं की है, सनी ने मना किया, देओल्स मरते नहीं है, उन्होंने जवाब दिया, तथ्य, उन्होंने कहा, मैं 90 के दशक की बात कर रहा हूँ, सनी जी उनके पसंदीदा अभिनेता है, अन्हों तोग बोल दिया, विश्वास ये था कि यदि नायक मर जाता है, तो फिल्म विफल हो जाती है,